नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये गोला स्टेशन से आगे मैलानी जंक्शन की दिशा है, बांकेगंज स्टेशन की तरफ का व्यू है, जहां पर आप ट्रैक के बाएं हाथ पर लेफ्ट हैंड साइड पर देख सकते हैं ओ एच ई मास्ट डाल दिए गए हैं और उन पर ब्रैकेट्स यहां पर आर्म्स जो होते हैं वो लगा लिए गए हैं। इधर ये गोला स्टेशन की दिशा हो जाएगी, लगभग तीन से चार किलोमीटर आगे का ये दृश्य है जहां पर वीडियो शूट किया गया है। आप देख सकते हैं आर्म्स यहां पर लगा लिए गए हैं और बहुत जल्द इनमें ब्रैकेट असेंबली लगा करके वायरिंग का काम जब लखीमपुर आउटर से शुरू होगा आगे इस सेक्शन पर लखीमपुर से आगे बांकेगंज तक, जहां पर ओ एच ई मास्ट डाल लिए गए हैं। और गोला स्टेशन पर आप जानते हैं फरधान और गोला पर जो क्रॉस बार्स लगाने का काम है, ब्रैकेट्स होल्डर्स वगैरह, वो काफ़ी हद तक पूरा हो चुका है। और दोनों ही स्टेशन पर आपने देखा होगा एक तार लगा करके शुभारंभ, जिसको कहते हैं कि अब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन में वायरिंग का काम शुरू होगा, उसकी स्टेज आ गई है, वो पहुंच गए। ये हम चल रहे हैं देखिए गोला स्टेशन की तरफ, और अजय श्रीवास्तव जी ने ये वीडियो भेजा है और आप देख सकते हैं पूरे रास्ते का व्यू। बांकेगंज की दिशा से गोला स्टेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं कि जो ओ एच ई मास्ट हैं ट्रैक के किनारे, उन पर ब्रैकेट्स यहाँ पर जो हैं होल्डर्स अभी लगाने बाकी हैं, लेकिन आपको ब्रैकेट्स आर्म्स जो होते हैं वो आपको यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे, कहीं कहीं पर ब्रैकेट्स लगा लिए गए हैं। और बहुत जल्द वायरिंग का काम शुरू हो जाएगा इस रेलखंड पर बांकेगंज तक। वहाँ पर भी ओ एच ई मास्ट आपने पूर्व में जो मैंने वीडियो किया था देखा होगा कि वहाँ पर जंगल के किनारे तक जो कैनाल आती है ओ एच ई मास्ट ड्रॉप कर दिए गए हैं। ये अब हम गोला स्टेशन की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। क्रॉसिंग से आगे यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने आपको ओ एच ई मास्ट दिख रहा होगा, आगे फैक्ट्री दिखाई पड़ रही होगी आपको, चिमनी जिसमें से धुआं निकल रहा है। और इसी के बाद आ जाता है गोला स्टेशन, गोला गोकर्णनाथ, जिसे छोटी काशी भी कहते हैं, जहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रैकेट्स यहाँ पर आपको सामने नज़र आ रहे होंगे बहुत साफ। और काफ़ी दूर तक ये कार्य चूँकि बांकेगंज की दिशा में, मैलानी जंक्शन की दिशा में हो गया है, तो मुझे लगता है, जो मेरा अपना अंदाज़ा है कि बहुत जल्द अब वायरिंग का काम जो है वो शुरू हो जाना चाहिए प्रॉपर तरीके से, बिल्कुल उसमें अब विलंब नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस पूरे ही रूट को इलेक्ट्रीफाई करना है जल्द से जल्द। गोला तक तो बहुत ज़ोर रहेगा क्योंकि गुड्स ट्रेन यहाँ तक आती हैं तो उनको वैग लोकोमोटिव के साथ यहाँ तक लाया जाए, उसके चलते बहुत तेज़ी के साथ अब वायरिंग का काम होगा, क्योंकि लखीमपुर तक जैसा आपको पता है सेक्शन ऑलरेडी सीआरएस इंस्पेक्शन हो चुका है। ये अब हम पहुँच गए हैं गोला स्टेशन। यहाँ पर क्रॉस बार्स आपको दिख रही होंगी। अभी प्लेटफॉर्म नंबर तीन की दिशा में उस तरफ थोड़ा सा कुछ कार्य है जो चल रहा है। अजय बता रहे थे कि एक नंबर और दो नंबर के जो प्लेटफॉर्म्स हैं उस तरफ तो कार्य पूरा हो गया है। ड्रॉप आर्म्स लग गए हैं, देखिए ब्रैकेट्स लगा लिए गए होल्डर्स। अब वायरिंग का काम यहाँ पर बाकी रह गया है, जो कि बहुत जल्द उम्मीद है कि इसको किया जाएगा। ये देख सकते हैं आप, लखीमपुर की दिशा में हम लोग धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। गोला स्टेशन आ गए अब हम लोग, और जिधर गुड्स की बनाई गई है उस दिशा से हम देख रहे हैं। सामने देखिए आप हाई मास्ट मरकरी लैंप्स जो हैं लगे हुए हैं ऊपर रोशनी के लिए। यहाँ पर देखिए आपको बहुत स्पष्ट नज़र आ रहा होगा जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम बीते दो तीन हफ्तों में गोला स्टेशन पर हुआ है, उसमें क्या प्रगति हुई है, क्या ताज़ा स्थिति है, ये आपको नज़र आ जाएगा। यहाँ पर देखिए अभी कुछ कार्य बाकी है इस तरफ प्लेटफॉर्म नंबर तीन की दिशा में, जो कि अभी चल रहा है, और इस हफ्ते उम्मीद है वो भी पूरा हो जाएगा। कुछ थोड़ी बहुत कहीं कहीं पर वेल्डिंग या जो लगाने का फिटिंग्स का कुछ काम रह गया है, वो इस हफ्ते आप मान के चलिए कि गोला स्टेशन पर पूरा कर लिया जाएगा। और मुझे लगता है अगले हफ्ते से वायरिंग भी शुरू कर देनी चाहिए। क्यों डिले हो रहा है, विलंब, ये मुझे समझ नहीं आ रहा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्कर्स किस प्रकार से चढ़ करके फिटिंग्स जो हैं इनको पूरा कर रहे हैं। यहाँ पर क्रेन की सहायता से आप देख सकते हैं जो क्रॉस बार्स हैं उनको सेट कर लिया गया है और जो फिनिशिंग का काम है वो किया जा रहा है। जिधर माल मालगाड़ियाँ भविष्य में गुड्स की लोडिंग अनलोडिंग और अभी चल ही रही है, फिर वैग इंजन से यहाँ से होने लगेगी तो दृश्य एकदम बदल जाएगा वायरिंग के बाद। 90 परसेंट काम गोला स्टेशन पर हो गया है ख़त्म, आप इसको मान के चलिए। उसके बाद अब बस वायरिंग का काम जो है वो रह जाएगा। जो बेसिक स्ट्रक्चर खड़ा होता है रेल इलेक्ट्रिफिकेशन में, ये आप देख सकते हैं। लखीमपुर की दिशा में भी अगर हम बढ़ेंगे तो क्रॉस बार्स वगैरह और ब्रैकेट्स वगैरह सब यहाँ पर देखिए, ड्रॉप आर्म्स वगैरह जो हैं थोड़े बहुत जो रह गए इस साइड के वो लगने बाकी हैं। और स्टेशन के ऊपर ऑलमोस्ट काम कंप्लीट कर लिया गया है। और ये देखिए फिटिंग्स वगैरह जो रखी हैं अभी, ये गैप जो ऊपर देख रहे हैं आप, इनमें लगाई जाएगी। यहाँ पर अर्थिंग वगैरह का काम अभी होगा, वो भी बाकी है। और उसके बाद वायरिंग का काम लखीमपुर आउटर से अगर शुरू करेंगे तो देवकली होते हुए फिर फरधान होते हुए गोला स्टेशन पहुंचेगा, या हो सकता है गोला स्टेशन से लखीमपुर की तरफ करें और बाद में वहाँ पर लिंकिंग करें। जब वायरिंग का काम पूरा हो जाएगा, ये आने वाले समय में पता चलेगा कि वायरिंग किधर से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसमें कुछ फिक्स रूल नहीं होता है कि वायरिंग किस तरफ से करेंगे, ये इधर से भी की जा सकती है। तो ये एक अपडेट था गोला स्टेशन से, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.